नमस्कार दोस्तों, अगर आपके पास स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का पुराना ए टी एम कार्ड है जिसके ऊपर एक्सपायरी डेट और सी वी वी नंबर नहीं दिया हुआ है और आप ऑनलाइन शॉपिंग करना चाहते हैं और आपको एक्सपायरी डेट की जरूरत है, तो आज का वीडियो आप देखते रहें, क्योंकि आज के वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि पुराने ए टी एम कार्ड की एक्सपायरी डेट कैसे पता कर सकते हैं और उसका सी वी वी नंबर जो है कैसे पता कर सकते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का। मैं हूं सुनीत कुमार और आप देख रहे हैं computer guruji चैनल। तो चलिए बढ़ते हैं आज के वीडियो की तरफ। ओके फ्रेंड, सबसे पहले आपको क्या करना है, आप अपने गूगल क्रोम में चले जाएं। गूगल क्रोम में जैसे आप चले जाते हो, यहाँ पे आप टाइप करें ऑनलाइन एस बी आई। जैसे कि मैं अभी आपको जो है online State Bank of India के नेट बैंकिंग के द्वारा आपको बताऊंगा कि आप अपने पुराने ए टी एम कार्ड का जो है एक्सपायरी डेट कैसे पता कर सकते हैं। तो आप अपने नेट बैंकिंग में एंटर कर लें। उसके बाद पर्सनल बैंकिंग आता है, यहाँ पे कंटिन्यू लॉगिन के ऊपर हम क्लिक कर देते हैं। कंटिन्यू लॉगिन पे क्लिक करने के बाद हमारे पास यहाँ पे लॉगिन के अंदर यूजर नेम एंड पासवर्ड आपसे पूछेगा, तो यहाँ पे आपको अपना यूजर नेम डाल देना है। तो यहाँ मैं अपना डाल देता हूँ और पासवर्ड अपना दे देता हूँ। आपने भी इसी प्रकार अपना पासवर्ड जो है यहाँ पे डाल देना है। पासवर्ड जो है आपका स्ट्रॉन्ग होना चाहिए और लॉगिन पे क्लिक करके मैं इसको लॉगिन कर देता हूँ। ओके, लॉगिन करने के बाद हमारे एस बी आई का जो है ये मेन पेज जो है हमारे सामने आ जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको अपने ए टी एम कार्ड का जो है एक्सपायरी डेट देखना है तो सबसे पहला मेथड तो यही है, जो कि एक वैलिड मेथड है। यहाँ से आपको क्या करना है, यहाँ से आपको ई सर्विस के ऊपर क्लिक करना है। जैसे मैं ई सर्विस पे ऊपर क्लिक करता हूं तो ये देखिए यहाँ पे लेफ्ट साइड में बहुत सारी जो है सर्विसेज हैं। ये देखिए ए टी एम कार्ड सर्विस, तो ए टी एम कार्ड सर्विस पे हम लोग क्लिक कर देते हैं। जैसे मैं ए टी एम कार्ड सर्विस के ऊपर क्लिक कर देता हूं तो यहाँ पे ए टी एम कार्ड सर्विस से रिलेटेड जो है पूरी इंफॉर्मेशन जो है हमें मिल जाती है।
अगर अभी तक आपने computer guruji चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो यहाँ पे सब्सक्राइब बटन के ऊपर क्लिक करके इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकॉन को दबाइए हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
उसके बाद हम लोग जो है ए टी एम के जो है किसी भी ऑप्शन पे एक्चुअली जा सकते हैं। तो यहाँ पे मैं A T M card limit channel usage change यहाँ पे जो है मैं क्लिक कर देता हूँ, because कि हमें यहाँ से जानना है कि हमारा ए टी एम कार्ड जो है उसकी एक्सपायरी डेट क्या है। हमारा जो है मेन एम वही है। तो ये हम लोग सेविंग अकाउंट के लिए क्लिक किया हुआ है, यहाँ से हम लोग कंटिन्यू में चले जाते हैं। तो जैसे मैं कंटिन्यू के ऊपर प्रेस कर देता हूँ तो उसके बाद आप देखेंगे कि जो मेरे ए टी एम्स की जो पूरी डिटेल्स हैं वो सामने आ जाएंगी। तो हम कंटिन्यू पे प्रेस करते हैं।
ओके, ये देखिए यहाँ पे दो एटीएम मेरे दिखा रहा है, फर्स्ट होल्डर और सेकंड होल्डर का। ये तो सेकंड वाला था, यो मैंने जो है ये क्लोज कर दिया है क्योंकि मैंने आपको बताया भी था कि ऑनलाइन आप एटीएम कार्ड को कैसे ब्लॉक कर सकते हैं। अभी ये देखिए जो A T M number so and so holder जो ये है इसका स्टेटस एक्टिव है और इसी के आगे फ्रेंड्स ये आप देख रहे हैं this is the expiry date thirty first zero one two zero four nine, this is the expiry date of your A T M card. तो इस प्रकार फ्रेंड्स यो एटीएम कार्ड जिनके ऊपर एक्सपायरी डेट नहीं दी होती, ना ही सी वी वी नंबर दिया होता है, उसकी एक्सपायरी डेट जो है आप ऑनलाइन बैंकिंग से जान सकते हैं कि मेरे एटीएम कार्ड का क्या एक्सपायरी डेट है। और रही बात सी वी वी नंबर की, जो भी आप पिन है आपके एटीएम कार्ड का उसका जो लास्ट तीन डिजिट है उसको आप एज ए सी वी वी number कहीं भी ऑनलाइन ट्रांजैक्शन में यूज कर सकते हैं। ये तो था फ्रेंड्स वो मेथड जब आपके पास नेट बैंकिंग होता है। अगर आपके पास नेट बैंकिंग नहीं है तो एटीएम का एक्सपायरी डेट जो है आप कैसे जान सकते हैं, तो उसके लिए एक और है जो लॉजिक है, उसमें आपको क्या करना है, अपने एटीएम कार्ड का जो डेट ऑफ इशू है उसके अंदर five year and eight month आप ऐड कर लें, वो उसका डेट ऑफ एक्सपायरी हो जाएगा। और जो आपके एटीएम का पिन होता है उसके लास्ट तीन डिजिट जो है वो आपका सी वी वी कोड होता है। तो इस प्रकार दोस्तों अगर आपके पास पुराना एटीएम कार्ड है तो I think आपको जानकारी मिल गई होगी कि उसका डेट ऑफ एक्सपायरी आप कैसे पता कर सकते हो अगर आपके पास नेट बैंकिंग है, और अगर आपके पास नेट बैंकिंग नहीं है तो भी आप कैसे उसका एक्सपायरी डेट और सी वी वी नंबर पता करके ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो computer guruji चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हम हर रोज जो है नए नए वीडियो आपके लिए लेके आते रहते हैं। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं तो हमारे नोटिफिकेशन जो है आपको मिलते हैं और आप हमारे वीडियो सबसे पहले देख पाते हैं। Thank you for watching computer Guruji channel. Have a good day.